जय हिंद दोस्तों, मैं इबरार शाह फिर से एक बार आपके बीच में हमारे यूट्यूब चैनल बिजनेस की बातें पे आपका फिर से एक बार स्वागत है। दोस्तों, आपने अभी तक यूट्यूब पर न जाने कितने वीडियो देखे होंगे, इसमें कहते हैं कि तीस हज़ार लगाओ, दस हज़ार लगाओ, तीन हज़ार लगाओ, लाखों कमाओ, महीने का पचास हज़ार कमाओ, दो लाख महीना कमाओ। दोस्तों, क्या कभी आपने सोचा है कि ये संभव है कि कोई दस हज़ार लगाकर दो लाख महीना कमा सके? क्या कभी आपने सोचा है तीन हज़ार लगाकर तीस हज़ार महीना कमा सके? कोई है ऐसा बिजनेस? अगर कोई ऐसा बिजनेस होता तो जो भी भारत के बड़े बड़े बिजनेसमैन हैं, उद्योगपति हैं, क्या वो कभी अपने करोड़ों की, अरबों की संपत्ति या अरबों का इन्वेस्टमेंट करते किसी बिजनेस में? नहीं। ये जो यूट्यूब पे इस तरह का वीडियो बनाते हैं, ये एकदम गलत है, सरासर गलत है। लोगों को बहकाते हैं, आप यूट्यूब पे वीडियो देखकर और अपने बिजनेस का शुरुआत कर देते हैं। नॉलेज नहीं होता है अच्छा, मार्केट की कुछ जानकारी नहीं होती है, जिसके वजह से आपका बिजनेस बाद में जाकर चौपट हो जाता है और आप औंधे मुँह गिरते हैं। जो पूंजी लगाए रहते हैं वो भी डूब जाता है और बिजनेस भी नहीं चलता है। मार्केट में इमेज भी ख़राब होती है और प्रोडक्ट का रेट भी, एमआरपी भी, मार्जिन भी ख़राब करते हैं। दोस्तों, मैं यही कहना चाहूँगा कि अगर आप किसी भी बिजनेस का शुरुआत करना चाहते हैं यूट्यूब पे वीडियो देखकर, तो ऐसा ना करें। हाँ, यूट्यूब से बिजनेस आइडिया ले सकते हैं आप, बिजनेस आइडिया लीजिए। जिस भी प्रोडक्ट के, जिस भी बिजनेस का आपको आइडिया मिल रहा है यूट्यूब से, आप उस बिजनेस के बारे में मार्केट में जाइए, सर्च करिए, नॉलेज लीजिए। उसके बाद से आप एक जगह बैठकर सोचिए, उस उस बिजनेस के बारे में विचार विमर्श करिए कि क्या हमारे वहाँ मार्केट में उसका डिमांड है कि नहीं, उस प्रोडक्ट का डिमांड है कि नहीं, वो चलेगा कि नहीं, अगर चलेगा भी तो मार्केट में किस हिसाब से बिक रहा है, क्या मार्जिन है, कितना उसका सेलिंग है, और हम बिजनेस का अपने शुरुआत करके कैसे उसमें लोगों को प्रॉफिट दे सकते हैं। क्योंकि आप जब तक कस्टमर को प्रॉफिट नहीं दिखाएंगे, कस्टमर का फ़ायदा नहीं दिखाएंगे, आपको कभी फ़ायदा नहीं हो सकता। अगर जिस दिन आप कस्टमर का फ़ायदा दिखाने लगेंगे, आपको अपने आप फ़ायदा होने लगेगा।
दोस्तों, मैं यही कहना चाहूँगा कि अगर आप किसी बिज़नेस का शुरुआत करना चाहते हैं तो आपको कम से कम जितना भी इन्वेस्ट करना चाहते हैं उसके तीन गुना ज़्यादा आपको बैलेंस रखना पड़ेगा। अगर आप किसी बिज़नेस का शुरुआत एक लाख रुपए लगा कर करना चाहते हैं तो आपको कम से कम तीन लाख रुपए का बैलेंस रखना पड़ेगा। दोस्तों, मैं बताता हूँ कैसे आपको तीन लाख रुपए रखना पड़ेगा। दोस्तों, आप जानते हैं कि किसी भी प्रोडक्ट को अगर हम मार्केट में लेकर जा रहे हैं या लॉन्च कर रहे हैं तो पहले कोई भी दुकानदार उस कस्टमर को, कोई भी कस्टमर, कोई भी दुकानदार उस प्रोडक्ट को लेने से कतराएगा और लेगा नहीं। आपको मजबूरी में या तो माल उधारी देनी पड़ेगी या कुछ परसेंट उधारी देनी पड़ेगी या फिर आपको मार्केट में प्रचार के लिए प्रोडक्ट देना पड़ेगा। दोस्तों, अधिकतम जो भी प्रोडक्ट जाता है वो उधारी ही जाता है। अगर आप उधारी पे देते हैं या कुछ परसेंट मिल जाता है तो आप मिनिमम ये मानकर चलिए कि आपका कम से कम चालीस से पचास परसेंट मार्केट में उधारी रहना ही रहना है। दोस्तों, अगर सिंपली आप एक लाख रुपए इन्वेस्ट करके कोई बिजनेस किए, पचास परसेंट उधारी रहा, चालीस परसेंट उधारी रहा, नया प्रोडक्ट लॉन्च किए हैं तो भी आपका चालीस हज़ार रुपये, पचास हज़ार रुपये कम हुआ। वो पैसा आप क्या करेंगे, कहाँ से लगाएंगे? वही जो आप तीन लाख रखे रहेंगे उसमें से फिर से आपको पचास हज़ार लगाना पड़ेगा दोस्तों, फिर आपका उतना बिजनेस तैयार होगा। ये बकाया है। फिर अगर आप अपने बिजनेस का अगर क्षेत्र बढ़ा रहे हैं, एरिया ज़्यादा कर रहे हैं, आपको फिर से उधारी देनी पड़ेगी। तो सिंपली मैं यही कहना चाहूँगा कि आपका एक बिजनेस आपके स्टोर में होगा, एक पूंजी आपके स्टोर में होगा, एक पूंजी मार्केट में होगा और एक पूंजी आपके बैंक अकाउंट में होना ज़रूरी है। जब तक आपके पास तीन पूंजी नहीं है, आप बिजनेस में कभी सक्सेस नहीं हो सकते। ये जो लोग कहते हैं कि इतने में शुरुआत करो इतना कमाओ, ये शुरुआत करो इतना कमाओ, ये नहीं हो सकता। दोस्तों, लोग यूट्यूब पे वीडियो दिखाकर अपना मशीन बेचने के चक्कर में मशीन लोगों को लगवा देते हैं, एक महीने दो महीने के बाद फिर छोड़ देते हैं, उसको भूल जाते हैं। आखिर में उसकी मशीनरी भी ख़राब, पूंजी भी ख़राब होती है और जो भी इन्वेस्ट किए होते हैं सब डूब जाता है और फिर वो जहाँ शुरुआत करता है वहीं का वहीं रह जाता है। इसलिए दोस्तों, मैं कहना चाहूँगा किसी भी बिज़नेस का शुरुआत आप पहले मार्केट में सर्च करिए, उसका रेट भाव पता करिए, किस जगह पे हम बिजनेस शुरू क्या बिजनेस का शुरुआत करें, वो जगह चूज कीजिए, उसके बाद से किसी भी मशीनरी को लगाएं। मैं तो यही कहना चाहूँगा किसी भी मशीनरी को लगाने से बेहतर है कि आप उस प्रोडक्ट को कहीं से ख़रीद कर, किसी होलसेलर से या मैन्युफैक्चर से ख़रीद कर अपने मार्केट में उतारें। अगर उसमें प्रॉफिट लग रहा है, ये आपको उम्मीद लग रहा है कि हाँ वो बिजनेस चलेगा, तब उस बिज़नेस को आगे बढ़ाएँ और अपनी मशीनरी लगाएँ, अपने तरीके से बिज़नेस को करें। उससे पहले आप किसी भी किसी भी प्रोडक्ट का मैन्युफैक्चरिंग मत करें, मशीनरी मत लगाएँ। पहले मार्केट में सर्च करें, दूसरे होलसेलर या मैन्युफैक्चर से माल लें, उसको मार्केट में लॉन्च करें, उसके नफ़ा नुकसान के बारे में जानकारी लें अच्छा से, उसके बाद कोई मशीनरी लगाएँ, अपना मैन्युफैक्चरिंग, अपना ब्रांडिंग या कुछ भी करें। अगर आप सोच रहे हैं कि हम पहले ही इतना इन्वेस्ट करूँ और अपना पूंजी फंसाऊँ, अपना ब्रांडिंग करूँ, तो दोस्तों आप ये तभी करिए या तो आपके पास बहुत सारे पैसे हैं या आपके पास अदर से कहीं साइड बिजनेस या साइड इनकम है, तब करें। अगर आप सोच रहे हैं कि हमारे पास सिर्फ इतनी पूंजी है और इतना लायक मैं इतना कर लूँगा, इतना कमा लूँगा, ये नहीं हो सकता दोस्तों। जितने भी बड़े बड़े बिजनेसमैन हैं, आप उनका अगर हिस्ट्री देखेंगे तो वो पीछे उनका जो बैकग्राउंड है, जो इतिहास है, वो बहुत मेहनत करके, बहुत स्ट्रगल करके आज वो उतने ऊंचाई तक पहुँचे हैं। एक दुकानदार भी अपना दुकान डालता है तो जिस दिन वो पाँच लाख की पूंजी लगा देगा, उसी दिन से उसके पास ग्राहक नहीं आने शुरू हो जाएँगे। पाँच लाख लगाएगा, दो लाख लाख लगाएगा, उसके बाद से धीरे धीरे उस दुकान में बैठेगा, कस्टमर आएँगे, एक आएगा, दो आएगा, चार आएँगे, बढ़ते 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 तब उसकी दुकान स्पीड पकड़ती है और चलती है। तो दोस्तों, हम तो किसी बिजनेस का शुरुआत कर रहे हैं, मार्केट में हमको बने रहना होगा और उस पर लगे रहना होगा, इन्वेस्ट करना होगा, समय देना पड़ेगा, तब जाके हमारा बिजनेस अच्छा इनकम देगा। बिजनेस एक पुत्र है। अगर आप ये समझ के जिस तरह से आप अपने एक पुत्र को, एक लड़के को पालते हैं, उस तरह से आपको बिजनेस को पालना पड़ेगा, तब बिजनेस बड़ा होके आपको फ़ायदा देगा। दोस्तों, मैं अभी यूट्यूब पे नया हूँ, मैं चाहता हूँ कि आप लोग हमारे बिजनेस की बातें चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें और अधिक से अधिक चैनल को, वीडियो को शेयर करें, जिससे कि अधिक लोग देखें और जानकारी मिले। जय हिंद दोस्तों।